चलिए मार्केट्स वगैरह पे डिटेल में चर्चा करेंगे। एक थोड़ा सा अपफ्रंट कमेंट्री नहीं आज के मार्केट्स अरे वाह हाँ।
बिल्कुल। नहीं है ना अपफ्रंट कमेंट्री है अपफ्रंट कमेंट्री है ना बिल्कुल आशीष। देखिए एक अपफ्रंट समहाउ पता नहीं कई बार फीलिंग आ जाती है ना।
हाँ।
आज सुबह जब मैं उठा तो मुझे एक समहाउ फीलिंग आ रही है कि एक वन वे रैली हमने मार्केट में करा दी।
हम्म। हाँ।
तब बाय कराया जब हर कोई सेल की बात कर रहा था।
ट्रू
तब बाय कराया जब स्क्रीन एकदम डरावनी लग रही थी। और तब बाय बात की थी कि ऑल टाइम हाई आपको अगस्त के अगस्त में दिख जाएगा। अब अगस्त निकल गया, अब हम आ गए सितंबर में। <clears throat> समहाउ मुझे फीलिंग आ रही है कि यहाँ पर ना थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए आपको। देखिए मार्केट चलने को हो सकता है कंटिन्यूसली चलता रहे, हो सकता है कि वो या तो एक अप्रोच ही हो सकती है कि वही अपना स्टॉप लॉस लगा के कंटिन्यू करिए मार्केट में। लेकिन अगर आपने एक हज़ार बारह सौ पॉइंट की रैली ले ली है निफ्टी में और अगर आप एक स्विंग ट्रेडर हैं तो इन लेवल्स पर थोड़ी आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। मुझे मार्केट ना ऐसी पसंद नहीं है जहाँ पर सब कुछ आपके फेवर में हो। अब आज क्रूड फेवर में है, एफ I S buy कर रहे हैं, मार्केट टेक्सचर स्ट्रांग है, जब सब कुछ पॉजिटिव होता है तब मैं नॉर्मली थोड़ा नर्वस हो जाता हूँ, क्योंकि मेरा मानना यह है कि मार्केट का मैकेनिज्म ऐसा है कि मार्केट पहले ही सब कुछ प्राइस इन कर लेता है, क्यूज बाद में आते हैं। तो अब क्यूज अब सारे पॉजिटिव आ रहे हैं तो हो सकता है मार्केट ऑलरेडी सब कुछ ये भुना चुका हो। तो इसके लिए रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से मुझे लगता है कि अब अगर आपको फ्रेश पोजीशन लेनी है ना, अब आपको थोड़ा वेट करना होगा चौबीस सात सौ से चौबीस आठ सौ के जोन का। अब वो आएगा या नहीं आएगा ये मैं नहीं कह सकता, हो सकता आ जाए, हो सकता है वो आपको फिर एंट्री का एक मौका दे दे, आ, क्योंकि 12 दिन से हम लगातार वन वे चल रहे हैं, एक भी दिन रुके नहीं है। और एक तो वैसे 13 का नंबर थोड़ा अशुभ होता है, तो <laughs> 12 दिन की रैली हो चुकी है। एक और चीज़ देखिए, थोड़ा सा यहाँ पे ना रेगुलेटरी रिस्क ओपन हो रहा है मार्केट में कि भाई sebi ने एक तो ऑलरेडी कर दिया, वीकेंड पे डेवलपमेंट आ गई, F&O का जो New Criteria है वो आ गया है, उस पर हम डिटेल में थोड़ी देर में डिस्कशन करेंगे।
ठीक है।
आ, ये अब बड़ा सवाल ये है कि क्या यहाँ से और भी स्टेप्स उठाए जाएंगे, स्पेशली वीकली एक्सपायरीज को लेकर, कॉन्ट्रैक्ट साइज को लेकर, इन सब चीज़ों को लेकर। तो ये मुझे लग रहा है कि एक थोड़ा सा एक माइनर रेगुलेटरी रिस्क शायद मार्केट में ओपन हो रहा है, तो उसको आपको थोड़ा सा, इसको आप कंप्लीटली इग्नोर नहीं कर सकते। आज तो जो नियम आए हैं वो तो प्योरली स्टॉक स्पेसिफिक हैं, वो हम चर्चा करेंगे कौन से स्टॉक्स इन हैं, इन हो सकते हैं, कौन से स्टॉक्स आउट हो सकते हैं, वो अलग चीज़ है।
हम्म।
ऑब्वियसली अगर आप बुल हैं तो आज आप ब्रेंट पे लैच ऑन करेंगे, क्योंकि ब्रेंट वापस 76 डॉलर के आसपास आ गया है, तो हो सकता है कि कुछ एफ एम सी जी नाम जो क्रूड से रिलेटेड हो, oil marketing companies, paint stocks, InterGlobe Aviation, जहां पर एक और पॉजिटिव है कि ए टी एफ प्राइसेस भी कट हुए हैं, तो वो आप चाहें तो स्टॉक स्पेसिफिक रह सकते हैं।
कट हुए।
वैसे भी नई सीरीज़ की शुरुआत है, देखिए नई सीरीज़ के जब पहला फुल हफ्ता शुरू होता है, मैं हमेशा बोलता हूँ उसका मंडे बहुत क्रूशल होता है, उसके मंडे का हाई और लो वो बहुत क्रूशल होता है। आज का हाई और लो मैं थोड़ा सा, आज मेरे लिए ना समहाउ मार्केट ऑब्जर्वेशन वाली मार्केट है, आज मेरे लिए मार्केट ट्रेडिंग वाली है नहीं।
एक तो मैं खुद जैसे मैं कह रहा हूँ इतने दिन से पॉजिटिव रहा हूँ, प्लस मैं खुद थोड़ा सा टायर्ड फील कर रहा हूँ, इतने वो वीकेंड पे भी पूरा हमने काम किया, तो इसके लिए तो मैं ये कहूँगा कि देखिए सेटअप बहुत ओवरबॉट है। जब हम कुछ देर में ट्रेड सेटअप पर आएंगे तो डिस्कस करेंगे। सेटअप इस समय एक्सट्रीमली ओवरबॉट है। इस मार्केट में मैं चाहता हूँ कि थोड़ी करेक्शन आ जाए। अब वो आएगी या नहीं आएगी मैं नहीं कह नहीं सकता, लेकिन मैं एक ऐसा इंसान हूँ जो रिस्क रिवॉर्ड की बात करता है। मैं एक ऐसा इंसान हूँ जो आपको वो चीज़ें बताने की कोशिश करता है जो स्क्रीन पर ना दिख रहा हो। तो जब भाई तेज़ी की बात हुई तब तेज़ी का लग नहीं रहा था कि तेज़ी होगी, लेकिन तब तेज़ी कराई थी। अब हो सकता है कि मंदी नहीं, लेकिन कुछ प्रॉफिट बुकिंग 300-400 पॉइंट की प्रॉफिट बुकिंग अगर हो जाए nifty में तो कोई बुराई नहीं है। इतनी बड़ी रैली के बाद एक one step back two step forward जो होता है ना, तभी मार्केट हेल्दी रहता है। वन वे मार्केट अगर चलता रहे ना रोज, मतलब रोज ही रैली हो रही है, वो हेल्दी नहीं है मार्केट के लिए। थोड़ी मार्केट को इस समय ज़रूरत है एक स्टेप बैक लेने की और उसके बाद अगले दो स्टेप चलने के लिए।
हम्म, चलिए, इस लिहाज से आज का सेशन और ये आने वाला हफ्ता जो सामने खड़ा है खासा इंपॉर्टेंट होने वाला है। वाकई 12 सेशंस बैक टू बैक बढ़त पे चले चले जा रहे हैं। आज थोड़ा सा थमने के इंडिकेशंस हैं, लेकिन थमने के क्या कहूं, फ्लैट ही हैं। फ्राइडे के क्लोज के आसपास गिफ्ट nifty शुरुआत होने की बात कर रहा है। तो डिटेल में सारे क्यू समीकरण समझेंगे, लेकिन शुरुआत कर रहे हैं मंडे के मुनाफे की तैयारी की सुबह की टॉप हेडलाइंस के साथ।
इंडिया की मार्केट न्यूज का हेडक्वार्टर, सटीक एनालिसिस।